नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? होप सो आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपको इस वीडियो में सिखाने जा रहा हूँ WHM क्या है। मैं आज से इस YouTube channel पे WHM की कंप्लीट सीरीज़ यानी कि कंप्लीट कोर्स लॉन्च करने वाला हूँ। सो प्लीज़ अगर आप WHM सीखना चाहते हैं, WHM क्या है, अगर आप Website Hosting का बिजनेस करना चाहते हैं तो प्लीज़ इस YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमें सबसे पहले तो मैं बता देता हूं आपको कि WHM की फुल फॉर्म है वेब होस्ट मैनेजर। हमें WHM की क्यों ज़रूरत है, WHM कैसे काम करता है, WHM में किस किस तरह के कौन-कौन से फीचर्स हैं, मैं सब आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको WHM का फुल ओवरव्यू देने वाला हूं। सबसे पहले हम WHM को लॉगिन कर लेते हैं। ये आप देख रहे हैं हमने WHM को लॉगिन कर लिया है। अब हम WHM के इंटरफेस में आ गए हैं। ये WHM का इंटरफेस है, यानी कि ये जो है कंप्लीट डैशबोर्ड है। WHM काफ़ी पॉपुलर और सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला एक ऐसा प्रोग्राम है जिसके थ्रू आप अपनी या अपने क्लाइंट्स की Web Hosting, Web Applications को मैनेज करते हैं। हम यहाँ पर जो मैंने एनालाइज किया या मैंने बहुत रिसर्च करी है या फिर मैंने क्योरा के ऊपर भी पढ़ा था, सबके ना ऑलमोस्ट एक सिमिलर क्वेश्चन है जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है कि WHM में कितने cpanel क्रिएट कर सकते हैं। वैसे कोई ऐसा स्पेशल फॉर्मूला नहीं है जिससे आप कैलकुलेट कर पाएँ कि आप कितने cpanel अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, कितनी वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं। बट आप चाहें तो 10 वेबसाइट भी होस्ट कर कर सकते हैं और आप चाहें तो अप टू 1000 भी होस्ट कर सकते हैं। It's depend on your server capability. Server कौन सा है, VPS है यानी कि वर्चुअल प्राइवेट सर्वर है, डेडिकेटेड सर्वर है, उस सर्वर का प्रोसेसर क्या है, CPU क्या है, रैम कितना है, हार्ड डिस्क कितना है। और सबसे इंपॉर्टेंट आपको जो ध्यान देना है, आपको ये देखना है कि आप WHM किस पर्पस के लिए यूज़ करना चाहते हैं, उसके ऊपर सब कुछ डिपेंड करता है। आपको किसी भी तरह से WHM को लेकर के कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, मैं आपकी कोशिश करूंगा पूरी हेल्प करने की। WHM क्या है? Through WHM you can sell hosting, इधर you can sell cpanel और you can sell reseller account, यानी कि आप इंडिविजुअल भी cpanel अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और आप इसमें रीसेलर्स भी बना सकते हैं। रीसेलर अकाउंट के थ्रू आपके जो क्लाइंट्स होंगे जिनके आप रीसेलर अकाउंट बनाएंगे वो भी फर्दर आगे अपने क्लाइंट्स बना सकते हैं और उनको cpanel सेल कर सकते हैं, यानी कि Web Hosting दे सकते हैं। WHM के थ्रू आप बहुत इजीली अपनी रीसेलर अकाउंट्स को मैनेज कर सकते हैं।
इंडिविजुअल सबके अकाउंट्स, डिस्क स्पेस और बैंडविड्थ को भी मैनेज कर सकते हैं। और आप अपने WHM में मल्टीपल आईपीज ऐड कर सकते हैं और इन आईपीज को आप डेडिकेटली cpanel और रीसेलर्स को असाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं लेफ्ट साइड में ये बहुत सारे फीचर्स हैं। मैं इन सब फीचर्स के बारे में आपको डिटेल में अपनी आने वाली वीडियोस में बताने वाला हूँ। आज जो मैं आपको दे रहा हूँ इस WHM के बारे में एक ओवरव्यू दे रहा हूँ, मैं आपको कुछ बातें जो है वो बता रहा हूँ। आप WHM जब आप एज ए रीसेलर या आप as a Web Hosting company के तरह जब आप इसको सेल करना शुरू करेंगे तो आप अपनी खुद की ब्रांडिंग भी कर सकते हैं इसमें, यानी कि लोगो लगा सकते हैं, वेबसाइट लिख सकते हैं अपनी, सपोर्ट ईमेल आईडी लिख सकते हैं, आप कस्टमर नंबर लिख सकते हैं। और जब भी कोई सपोर्ट करेगा तो वो आपकी ईमेल आईडी पे उसकी क्वेरी, उसका क्वेश्चन आ जाएगा, यानी कि टिकट रेस हो जाएगा। आपके पास राइट्स हैं सर्विसेज को, कुछ सर्विसेज को रीस्टार्ट करने के। कभी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप सर्विसेज को रीस्टार्ट कर सकते हैं। किन किन सर्विस को रीस्टार्ट कर सकते हैं यहाँ पर आप देखिए, DNS server, FTP server, HTTP server, IMAP emails के लिए यूज़ किया जाता है, mail server, mail listing manager, PHP service, SQL server, SQL server, SSH server. आप इन सभी सर्विस सर्विसेज को कभी भी रीस्टार्ट कर सकते हैं। और देखिए, जो भी कस्टमर का आप होस्टिंग दे रहे हैं और रीसेलर्स दे रहे हैं या आपकी खुद की वेबसाइट जो है इनके ऊपर होस्ट है, ये डाटा बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तो आप WHM के थ्रू ऑटो बैकअप भी लगा सकते हैं ताकि आपका बैकअप जो है वो ऑटोमेटिकली जनरेट होता रहे, कहीं ना कहीं किसी दूसरे सर्वर पर या सेम सर्वर पर वो सेव होता रहे। और आपके कस्टमर से या आपसे अगर गलती से कोई डिलीट हो जाए या आप किसी बैक डेट का अगर कोई रीस्टोर करना चाहें तो आप यहाँ लेफ्ट साइड में ऑप्शन देख रहे हैं, तो आप यहाँ से उसको रीस्टोर भी कर सकते हैं। सो ये बहुत सारे फीचर्स हैं जिन फीचर्स के बारे में हर फीचर की मैं एक एक वीडियो बनाने वाला हूँ और इस Coding Tag यूट्यूब चैनल पे अपलोड करने वाला हूँ। सो अगर आप WHM सीखना चाहते हैं, Website Hosting का बिजनेस करना चाहते हैं या बिजनेस नहीं भी करना चाहते बट आप चाहते हैं कि आप अपनी वेबसाइट को बहुत अच्छे से मैनेज कर सको, टाइमली बैकअप ले सको, कोई इशू आए तो उसको रिजॉल्व कर सको, तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसको अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप WHM को बहुत डिटेल में सीख सकें। और WHM सीखने के बाद आप Website Hosting का बिजनेस बहुत इजीली कर सकते हैं, आप होस्टिंग सेल कर सकते हैं और ये बहुत अच्छा बिजनेस है, एक recurring business है। अगर आप कस्टमर को सर्विस अच्छी देते हैं तो वो आपसे हर ईयर रिन्यूअल करवाएं तो हर ईयर रिन्यूअल के थ्रू भी आपको एक it's something like a passive income आपका जनरेट हो सकता है। सो, इसी तरीके के और भी बहुत सारी बातें हैं WHM को लेकर के जो मैं आपको आने वाली वीडियोस में बताने वाला हूँ।
अगर आपको ये WHM overview का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you for watching this video and subscribe my YouTube channel. Jai Hind, bye bye, see you in next video.